हेलो, गुड आफ्टरनून साथियों, कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने परिवार testbook में। हम हैं testbook एक नई क्रांति। बेसिकली आज जिस एक मुद्दे पे हमारी चर्चा होने जा रही है वो अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है और विशेष संकल्पना आप भी जानते हैं कि अभी हमारे यहाँ पर उत्तर प्रदेश में यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के माध्यम से अलग-अलग प्रश्नों को कंडक्ट कराया जा रहा है, परीक्षाओं को, और उन्हीं परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए यह सेशन एक मुख्य रूप से आपके लिए संयोजित किया गया है। और पूरी संकल्पना इसका ये ही है कि हम उस एक एग्जाम को पूरा पूरा टारगेट कर पाएँ। तो उसी संदर्भ को लेकर के यहाँ पे आप सभी लोग खासा जुड़ जाएं ताकि रोज की तरीके से चलने वाले इस अनवरत सेशन को हम यहाँ से कंटिन्यू कर पाएँ। खासा एक एक बिंदुओं के बारे में हम चर्चा करेंगे और समझेंगे उस प्रवृत्ति को, प्रश्नों के जो कहीं ना कहीं हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। तो आज के संदर्भ की जब बात की जाए तो आज के संदर्भ में आज की संकल्पना की शुरुआत यहीं से करते हैं कि वाग्देवी की कृपा सदैव आपके ऊपर बरकरार है। सरस्वती महाभागे विद्या कमल लोचने विद्या रूपी विशालाक्षी विद्या देही नमोस्तुते। माँ वाग्देवी का सानिध्य इस तरीके से प्राप्त हो ताकि नित नई ऊंचाइयों को हम लोग अचीव करें। चलेगा, आज इसी क्रम के साथ अपने इस पहले क्लास की शुरुआत करते हैं और खास करके ध्यान रखिएगा, सदैव इस बात को परिकल्पित रखिएगा कि रख हौसला वह मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, तो थक कर ना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर, क्योंकि मंजिल भी मिलेगी और मंजिल से मिलने का मजा भी आएगा। और इस पर्याय को दोहराने के लिए, इस पर्याय को चरितार्थ करने के लिए आप सबको सुदृढ़ रूप से एक दृढ़ संकल्प लेना ही पड़ेगा। चलेगा, संकल्पना की शुरुआत में सबसे पहला प्रश्न जो आपके सम्मुख है, कहा जाता है कि भारतीय नागरिकों को अनुदत्त किस एक मौलिक अधिकार की परिधि के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय ने भोजन के अधिकार, निजता के अधिकार, प्रदूषण मुक्त जल एवं वायु के अधिकार की व्याख्या की है। अगर इसकी बात की जाए तो यह अनुच्छेद उन्नीस होता है, अनुच्छेद इक्कीस होता है, अनुच्छेद चौदह या फिर आपके अनुच्छेद बीस। बेसिक अगर देखा जाए तो the Supreme Court has interpret right to food, right to privacy and right to pollution free water and air under the ambit of which fundamental right granted to Indian citizen। अर्थात भारत के राज्य की जब बात की जाए, भारत की जनता की बात की जाए तो उनको अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर कुछ अधिकार प्राप्त है। अगर हम मुख्य रूप से बात करते हैं तो हमारे यहाँ पर आपने कई सारे संदर्भों को सुना होगा, समझा होगा और उसमें इसका सही जवाब क्या होगा। बेसिक अगर देखा जाए तो इसके लिए जो एक सही उत्तर आपको समझ में आता है, जो आपने समझा है, जो आपने पढ़ा है, खास करके अगर देखा जाए तो इसका जो सही उत्तर होता है वह होता है अनुच्छेद इक्कीस। सामान्यतः अगर देखा जाए तो अनुच्छेद इक्कीस जो है, अगर इसकी बात की जाए तो इसके अंतर्गत हमें पहली बात तो भोजन का अधिकार, निजता का अधिकार और साथ ही साथ प्रदूषण मुक्त जल एवं वायु के अधिकार की पूरी पूरी व्याख्या आपके अनुच्छेद इक्कीस में पूरी तरीके से किया गया है। ठीक है, पर्याय की जब बात की जाए तो पर्याय का संदर्भ जो होता है वो आप कह सकते हो कि इन सारी चीजों को हम किसके अंतर्गत आपके ऐड करते हैं, तो इनको हम मौलिक अधिकारों के अंतर्गत ऐड करते हैं। सामान्य रूप से आपने सुना होगा संविधान में मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार एक तरीके से व्यक्ति की जब बात की जाए तो व्यक्ति के लिए यह पूरी तरीके से आपको निर्धारित किया जाता है। सामान्यतः आपने सुना होगा अनुच्छेद 21 पूरी तरीके से इस व्यवस्था को चरितार्थ करता है। और जहां पे अगर देखा जाए तो सीधे शब्दों में कह सकते हो कि अनुच्छेद सीधे 21 यही कहता है कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी अन्य व्यक्ति को उसके जीवन या फिर व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। और इसी कारण से हम देख पाते हैं कि ये सारी चीजें हमें देखने को मिल जाती हैं। खासा जहां पे अनुच्छेद 21 की जब बात की जाए तो यहां पर भोजन का अधिकार हमें पूरी तरीके से प्राप्त होता है। खास करके निजता के अधिकार की जब बात की जाए तो आपने इसके बारे में सुना होगा, एक पुट्टू स्वामी फैसला हुआ था दो हज़ार एक, अ, दो हज़ार सत्रह में। तो 2017 में खास करके पुट्टू स्वामी केस के अंतर्गत निजता का अधिकार हमारे लिए सामने आया था, जिसको आपके अनुच्छेद 21 में डाला गया था। और प्रदूषण मुक्त और वायु के अधिकार की जब बात की जाए तो ये आपके 1991 में आया था। और खास करके देखा जाए तो प्रदूषण को खास करके एक तरीके से कह सकते हो कि मानव अस्तित्व के लिए खतरा माना गया और इसी कारण से इसको भी आ, कह सकते हो कि प्रदूषण मुक्त, और जब हम स्वच्छ जल की बात करते हैं तो ऐसे जीवन को यहाँ पे मौलिक अधिकारों का एक विशेष आधार दिया गया था। तो अनुच्छेद 21 खासा ध्यान रखिएगा। किसकी हम बात करते हैं, यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट की कोसा सिल्क। अगर कोसा सिल्क की जब बात की जाए तो ये भारत के परिप्रेक्ष्य में एक रेशम कीट है और इस रेशम कीट की जब बात की जाए तो इसे एंथेरिया माइलिटा के कोया से प्राप्त किया जाता है। अब इसकी अगर मुख्य बात की जाए तो ये कहां से आपको देखने को मिलता है, अर्थात किस एक राज्य से संबंधित यह कोसा रिटा होता है। कोसा रिटा, कोसा सिल्क की जब बात की जाए तो ये कहां से संबंधित आपको देखने मिलता है। कोसा सिल्क सामान्य रूप से अगर देखा जाए तो ये भारत में एक रेशम कीट के रूप में पाया जाता है। अब इस रेशम कीट की जब बात की जाए तो ये रेशम कीट हमें बेसिकली देखने को मिलता है। तो नाम की जब बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा, ये छत्तीसगढ़ से प्राप्त होता है। छत्तीसगढ़ में ये कोसा सिल्क बेसिकली आपको देखने मिलता है, जो प्रमुख रूप से एक भारत का क्या है, रेशम कीट के रूप में जाना जाता है। ये पाया किससे जाता है तो ये एंथेरिया माइलिटा के कोया से प्राप्त होता है। ये मुख्य रूप से आपके छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित आपको देखने मिलता है। खास करके अगर देखा जाए तो ये एंथेरिया माइलिटा, अगर इसकी बात की जाए तो इसके कोकून से क्या होता है, इसको प्राप्त किया जाता है। तो इस कोकून से इसे प्राप्त किया जाता है और खास करके कोसा सिल्क छत्तीसगढ़ लोकेशन में आपको देखने मिलता है। हालांकि इसके अलावा अगर देखा जाए तो कुछ और लोकेशन ध्यान रखिएगा। हमारे यहाँ पे ही अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पे आपने नाम सुना होगा किसके बारे में, हमारे यहाँ पे इसी परिप्रेक्ष्य और एक नाम ध्यान रखिएगा। खास करके जब हम बात करते हैं झारखंड, तो झारखंड राज्य में भी क्या होता है, यह आपको देखने को मिलता है। और झारखंड के अलावा अगर देखा जाए तो पश्चिम बंगाल की जब बात की जाए तो पश्चिम बंगाल में भी क्या होता है, ये थोड़ी बहुत मात्रा में पाया जाता है। तो झारखंड और पश्चिम बंगाल की जब बात की जाए तो यहाँ पे खास करके ये कोसा सिल्क पाया जाता है। खास अगर देखा जाए तो छत्तीसगढ़ में पानी की जो संकल्पना है वो ये है, क्योंकि यहाँ की जलवायु वर्तमान में अगर देखा जाए तो जो छत्तीसगढ़ की जलवायु है वो पूरी तरीके से यहाँ के जलवायु के परिप्रेक्ष्य देखने मिलता है। और इन रेशम के कीट की जब बात की जाए तो इसकी सबसे खास बात क्या है कि ये अर्जुन और एक पौधा होता है जिसको हम नाम देते हैं साजा। तो अर्जुन और साजा की जब बात की जाए तो इन पौधों पर क्या होते हैं, उगते हैं, ठीक है। अर्जुन और साजा नाम का जो पौधा होता है उस पे ये उगते हैं। और संयोग से आप कह सकते हो छत्तीसगढ़ लोकेशन में क्या होता है, यह अत्यधिक मात्रा में इसको देखने को मिलता है। और कोसा सिल्क के बारे में एक चीज और ध्यान रखिएगा, इससे जो रेशम निकलता है तो इस रेशम के संबंध में जो बुनकर होते हैं, अगर इसकी बात की जाए तो इसकी जो बुनकर प्रजाति है वो खास करके एक जनजाति समूह है। और जनजाति की जब बात की जाए तो उसका नाम है देवांगना। देवांगना की जब बात की जाए तो देवांगना जनजाति की जब बात की जाए तो यही लोग क्या करते हैं, इस सिल्क को एक तरीके से कपड़े में बुनाई करते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। नाम की जब बात की जाए कोसा सिल्क, कोसा रेम, कोसा रेशम की जब बात की जाए तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, कोसा का मतलब आपने सुना होगा, ये संस्कृत भाषा का एक शब्द होता है कोसा। और कोसा की जब बात की जाए तो कोसा शब्द मूल रूप से हमारे यहाँ पर एक शब्द संस्कृत में लिया जाता है कोसा, जिसको कहते हैं धागा। तो कोसा का अर्थ होता है धागा, ठीक है। तो इसी से आप कह सकते हो कि धागा एक ऐसा धागा जो रेशम के परिप्रेक्ष्य आपको देखने मिलता है। ये विशेषतः अगर रेशम की बात की जाए तो रेशम तो ऑलरेडी अपने आप में कह सकते हो काफी महत्वपूर्ण होता है, महंगा भी होता है, लेकिन इसकी जब बात की जाए थोड़ी सी मुलायम होती है, चमकदार होती है और इसमें सुनहली चमक होती है, इसी कारण से यह काफी चर्चा में रहता है। और चूंकि रेशम है तो ये मजबूत और टिकाऊ प्रमुख रूप से आपको मिलता है। और खास करके देखा जाए तो ये बड़े अच्छी तरीके से आप कह सकते हो कोसा रेशम की जो संकल्पना होती है वो हमारे यहाँ पर देख मिलती है। तो छत्तीसगढ़ राज्य में इसका नाम ध्यान रखिएगा। बात आती है नुआखाई। नुआखाई की जब बात की जाए तो ये फसल उत्पादन करने वाला एक विशेष उत्सव होता है। भारत की जब बात की जाए तो भारत के किस एक राज्य में यह प्रमुख रूप से आपको देखने को मिलता है। क्या है? नुआखाई। नुआखाई की जब बात की जाए तो यह एक विशेष त्योहार होता है। प्रमुख रूप से अगर इसकी बात की जाए तो इसका संबंध कहाँ से? नुआखाई। नुआखाई की जब बात की जाए तो इसका संबंध कहाँ से होगा? खास करके तेलंगाना, मेघालय, असम या फिर आपके उड़ीसा से। तो सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, यह जो आपका नुआखाई त्योहार होता है यह आपके उड़ीसा से संबंधित हो जाता है। कहाँ से? उड़ीसा की जब बात की जाए तो उड़ीसा के संबंध में इसका नाम होता है। और खास करके ये कह सकते हो कि एक फसल आधारित त्योहार है। किसके ऊपर आधारित है? यह एक फसल आधारित त्योहार है।
हमारे यहाँ पे आपने सुना होगा भादव का महीना। भादव के महीने की जब बात की जाए हिंदू महीने में तो भाद्रपद जो होता है, खास करके अगर देखा जाए तो भाद्रपद के अंतर्गत इसका आयोजन किया जाता है। भाद्रपद मतलब आप कह सकते हो जो अगस्त और सितंबर का महीना होता है। अगस्त और सितंबर की जब बात की जाए तो अगस्त सितंबर महीने में इसका क्या होता है, मुख्य रूप से आयोजन किया जाता है। और वो भी अगस्त सितंबर महीने में जब हम शुक्ल पक्ष की बात करते हैं तो उसके पांचवें दिन, ठीक है। तो भादो महीने के शुक्ल पक्ष के अंतर्गत खास करके पांचवें दिन क्या होता है, इसका आयोजन किया जाता है। पर्याय क्या होता है, पर्याय ये होता है, चूंकि उड़ीसा की जब बात की जाए तो उड़ीसा के संदर्भ में ध्यान रखिएगा, यहाँ पे चावल के उत्पादन के लिए, तो चावल का जब नया फसल आपका उत्पादित किया जाता है तो उसी चावल के लिए ही यह आपका क्या किया जाता है, चावल के स्वागत के परिप्रेक्ष्य में इसका नाम देखने को मिलता है नुआखा। नुआखाई की जब बात की जाए तो नुआखाई का संदर्भ ध्यान रखिएगा। नुआ अगर हम बात करें तो नुआ का अर्थ जो होता है ना, नुआ का अर्थ होता है नया, नुआ का अर्थ होता है नया। और खाई की जब बात की जाए तो खाई का मतलब क्या होता है, खाई की जब बात की जाए तो खाई का मतलब होता है भोजन। तो सीधे शब्दों में कह सकते हो नया भोजन। तो हमारे यहाँ पर नई जो चावल की प्रवृत्ति आपकी उगाई जाती है उसी के परिप्रेक्ष्य में इसको नाम दिया जाता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। बाकी उड़ीसा का नाम तो अभी काफी चर्चा में चल रहा है, क्योंकि उड़ीसा के बारे में आपने सुना होगा रघुबर दास, क्या नाम है, रघुबर दास की जब बात की जाए तो ये यहाँ के अभी गवर्नर नियुक्त किए गए हैं। भुवनेश्वर आपने यहाँ की राजधानी के बारे में सुन रखा होगा। और नवीन पटनायक की जब बात की जाए तो नवीन पटनायक क्या है, यह यहाँ के प्रमुख रूप से अभी आपके विशेषतः सीएम देखने को मिल जाते हैं। तो नवीन पटनायक का नाम ध्यान रखिएगा जो यहाँ के सीएम हैं। वैसे उड़ीसा राज्य की जब बात की जाए तो यहाँ पर कुछ और त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे आपने रथ यात्रा के बारे में सुना होगा। जगन्नाथपुरी के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो रथ यात्रा यहाँ का बड़े स्तर पर मनाया जाने वाला एक विशेष त्यौहार होता है। उड़ीसा की जब बात की जाए तो उड़ीसा में आपने कोणार्क सूर्य मंदिर के बारे में सुना होगा और यहाँ पर भी एक बड़े स्तर का कोणार्क नृत्य महोत्सव आपका आयोजित किया जाता है। और एक ही उत्सव और ध्यान रखिएगा जिसको हम लोग जात्रा के रूप में जानते हैं, तो जात्रा नाम का एक उत्सव जो होता है वो आपका उड़ीसा में आयोजित किया जाता है। अच्छा, पिछले क्रम में एक चीज ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ को हम क्या कहते हैं, खास करके चावल का कटोरा भी कहते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछ ले चावल का कटोरा किसे बोला जाता है, तो चावल का कटोरा ध्यान रखिएगा यह छत्तीसगढ़ राज्य को बोला जाता है, ठीक है। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि भारत में स्थित उस पर्वतीय चोटी का नाम बताइए जिसे महान बर्फ के पांच खजाने के रूप में जाना जाता है। पांच खजाने अर्थात पांच खजाने कौन कौन से, सोना, चांदी, रत्न, अनाज, भगवान के पवित्र पुस्तकों का ये प्रतिनिधित्व करते हैं। अगर इसकी बात की जाए तो ये नंदा देवी के रूप में, कंचनजंघा, धौलागिरी या फिर आपके कामेत के रूप में, किससे इसका संबंध आपको देखने को मिलता है। और बार बार हम कहते हैं कि अगर आप लोग इस सेशन में जुड़े हैं तो इस सेशन को जीवंत बनाने के लिए इस सेशन को लाइक और अपने दोस्तों मित्रों के पास साझा भी करिए ताकि उनको भी इस सेशन में जोड़ा जा सके। पर्याय की हम किसकी बात करें, पर्वतीय चोटी का नाम बताइए जिसको हम पांच रत्नों के परिप्रेक्ष्य में देख पाते हैं।
ये नंदा देवी या फिर आपके कंचनजंघा, धौलागिरी या फिर आपके कामेत। नाम की जब बात की जाए तो नाम को आधारित करते हुए ध्यान रखिएगा, ये भारत में स्थित है जिसका नाम है कंचनजंघा। कंचनजंघा की जब बात की जाए तो ये एक ऐसी पर्वतीय चोटी है जिसको हम महान बर्फ के पांच खजानों के रूप में जानते हैं। पांच खजाने सोना, चांदी, रत्न, अनाज और भगवान, ये पांच प्रमुख रूप से यहां पर आपको देखने को मिलते हैं। कंचनजंघा अगर इसकी बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा, ये मान्यता के अनुसार अगर देखा जाए तो ये दुनिया का तीसरे नंबर का सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, तीसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। खास करके अगर देखा जाए तो इसकी कुल ऊंचाई जो होती है वो कितनी होती है, 8586 मीटर। कितना? 8586 मीटर की जब बात की जाए तो ये इसकी पूरी पूरी ऊंचाई हो जाती है। और क्रम के रूप में अगर देखा जाए तो ये भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है। भारत और भारत के अलावा अगर देखा जाए तो पूर्वी नेपाल आप कह सकते हैं, तो भारत और पूर्वी नेपाल की सीमा पर क्या है यह आपको देखने को मिल जाता है। मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो ये पांच पर्वत श्रृंखलाओं की एक कह सकते हो कि श्रृंखला होती है और इसी कारण से इसको नाम दिया जाता है। प्रमुख रूप से अगर देखा जाए तो ये हमारे यहाँ पर आपने सुना भी होगा, खास करके जब हम सिक्किम लोकेशन की बात करें तो सिक्किम लोकेशन में इसको क्या नाम दिया जाता है, यही नाम दिया जाता है। तो सिक्किम की जब बात की जाए तो सिक्किम लोकेशन में इसको खास करके पांच पर्वतों की श्रृंखलाओं के रूप में या फिर बर्फ के पांच खजानों के रूप में जाना जाता है। एक नाम ध्यान रखिएगा कंचनजंघा के बारे में, क्योंकि कंचनजंघा की जब बात की जाए तो बात आती है इस पे पहली बार चढ़ाई किसके द्वारा की गई, क्योंकि माउंट एवरेस्ट के बारे में तो आपने कई बार सुना है, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करने वाले लोगों के बारे में, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो पहली बार जो व्यक्ति चढ़ाई किए थे उनका नाम क्या था, तो उनका नाम था जो ब्राउन, जो ब्राउन। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो एक व्यक्ति और थे जिनका नाम था जॉर्ज बैंड। तो जो ब्राउन और जॉर्ज बैंड की जब बात की जाए तो इन्होंने कंचनजंघा चोटी पर पहली बार चढ़ाई की थी, इसको खासा ध्यान रखिएगा। क्लियर? तो यह कंचनजंघा विशेषतः अभी इसकी जब बात की जाए तो इसको हम पांच बर्फ के खजानों के रूप में जानते हैं। कहां पे यह बोला जाता है, तो यह आपके सिक्किम में बोला जाता है। सिक्किम क्षेत्र में बर्फ के पांच खजाने इसे नाम दिया जाता है। क्या क्या है? सोना, चांदी, रत्न, अनाज और क्या भगवान। बिंदु आता है कि फिरोज शाह कोटला, अगर इनकी बात की जाए तो इनके नाम से एक किला आपको तेरह सौ चौवन में देख मिलता है, सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने द्वारा बनवाया गया। यह किला जब देखा जाए तो ये किस नदी के किनारे आपको देखने को मिलता है। एक किला है जो फिरोज शाह कोटला के द्वारा आपका बनवाया गया है। खासा आप भी जानते हैं सल्तनत काल में कई सारे राजाओं का नाम आता है और उन्हीं राजाओं की जब बात की जाए तो तुगलक, वैसे तुगलक से याद आता है आपको पर्याय की जब बात की जाए तो ये किस नदी के किनारे स्थित होगा, तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनवाया गया है। खासा अगर देखा जाए तो ये कहां पर पड़ता है, तो यह यमुना नदी के किनारे आपका अवस्थित है। क्या नाम है? फिरोज शाह कोटला किला तेरह सौ चौवन में बनवाया गया सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के माध्यम से। किले की जब बात की जाए तो किले की जो संकल्पना है वह किसके द्वारा, यह आपके फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनवाया गया है। नाम की जब बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पे आपने सुना होगा, जब हम बात करते हैं पुरानी दिल्ली, पुरानी दिल्ली और पुरानी दिल्ली के अलावा जब आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं नई दिल्ली, तो इन्हीं दोनों के बीच में क्या है, इसकी अवस्थिति आपको देख मिलती है। तो पुरानी दिल्ली और नई दिल्ली के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो उसी यमुना नदी के किनारे पर ही आपको अवस्थित देखने को मिल जाता है। खासा आपने सुना होगा ये तुगलक वंश की जब बात की जाए तो तुगलक वंश के संदर्भ में इनका नाम फिरोज शाह तुगलक के रूप में देख मिलता है। हमने कई बार बताया, एक शब्द ध्यान रखिएगा, गुलाब खिले, क्या बोलते हैं, गुलाब खिले तो सांस लो, आपको क्लियर होना चाहिए। गुलाब खिले तो सांस लो, इसका मतलब आप कह सकते हो ये एक ट्रिक है जिसके माध्यम से हम सल्तनत काल के राजाओं को याद करते हैं। पर्याय क्या होता है, तो गुलाब से पहला वंश हमारे यहाँ पे सल्तनत काल में आपने सुना होगा गुलाम वंश आता है। फिर आपका आता है खिलजी वंश। खिलजी वंश के बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पे आपका तुगलक वंश आता है। तुगलक के अलावा अगर देखा जाए तो फिर आपके आते हैं सैयद वंश, और सैयद के अलावा अगर देखा जाए तो अंतिम आपने सुना लोदी वंश के बारे में। तो लोदी का संदर्भ ध्यान रखिएगा। लोदी की जब बात की जाए तो आपने अंतिम शासक का नाम भी सुना है। अंतिम शासक जो थे उनका नाम क्या था, उनका नाम था खास करके इब्राहिम लोदी। तो इब्राहिम लोदी की जब बात की जाए तो इब्राहिम लोदी का नाम ध्यान रखिएगा, ये अंतिम शासक थे क्योंकि इसके बाद हमारे यहाँ पर बाबर आ जाता है और बाबर के साथ पानीपत का युद्ध होता है और उसके बाद आपने देखा कि हमारे यहाँ पर क्या होता है, मुगल सत्ता की नींव रख जाती है। तो मुगल सल्तनत का यहाँ से क्या हो जाता है, शुरुआत आपको देख मिलता है, खास करके 1526 से। 1526 में जब आपका पानीपत का युद्ध हुआ तो पानीपत के युद्ध के बाद यह संकल्पना आपको प्रमुख रूप से देखने को मिल जाती है। वैसे फिरोज शाह तुगलक के बारे में ध्यान रखिएगा, ये बड़े अच्छे व्यक्ति होते हैं और इनकी जब बात की जाए तो इनका संदर्भ जो होता है, एक नाम आपने इनके बारे में सुना होगा हमारे यूपी के परिप्रेक्ष्य में, जौनपुर शहर। तो जौनपुर शहर की स्थापना इनके द्वारा करी गई थी। खास करके ये गोमती नदी के किनारे स्थित एक शहर होता है और इनके एक भाई हुआ करते थे जिनका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक, अर्थात मोहम्मद बिन तुगलक जिनको हम लोग जौना खान के रूप में जानते हैं। तो जौना खान जो इनके चचेरा भाई हुआ करते थे उन्हीं के नाम से यह शहर आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो खासा ध्यान रखिएगा फिरोज शाह कोटला परिपेक्ष की जब बात की जाए तो यह नाम आपको देख मिलता है। वैसे आपने सुना होगा फिरोज शाह कोटला मैदान भी हमारे यहाँ पर देख मिलता है, अब उसका नाम परिवर्तित करते हुए अलग कर दिया गया है, तो इसका भी नाम ध्यान रखिएगा। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो आता है कि देवगढ़ में स्थित देवगढ़ में स्थित गुप्त काल के परिप्रेक्ष्य में एक दशावतार मंदिर है जो भगवान विष्णु को समर्पित होता है। अगर इसकी बात की जाए तो ये वास्तुकला शैली के कारण उत्तर भारत के खास करके डैश मंदिर के रूप में जाना जाता है। अगर इसकी बात की जाए तो इसका संबंध किस रूप में हो जाता है। और बार बार कहते हैं कि अगर आप लोग इस सेशन में जुड़े हैं तो इस सेशन को लाइक और साझा अपने दोस्तों मित्रों के पास जरूर करिएगा, क्योंकि संकल्पना का एक ही आधार होता है, एक ही मंतव्य होता है कि आप लोग पूरे तन मन धन से, निरंतर मन से इस क्लास में जुड़े रहें। यहां पर हम किसकी बात करें, दशावतार मंदिर।
दशावतार मंदिर की जब बात की जाए तो इसका संदर्भ किससे आपको देखने को मिलता है? दशावतार मंदिर के बारे में हमने कई बार बताया है, ये हमारे यूपी के संबंध में काफी महत्वपूर्ण मंदिर होता है। खासा अगर देखा जाए तो ये देवगढ़ में स्थित है। किससे संबंधित है? तो ये पंचायतन शैली में आपका बनाया गया एक मंदिर आपको देख मिलता है। देवगढ़ की जब बात की जाए तो देवगढ़ की अवस्थिति जो है वह ललितपुर में आपको देख मिलता है। कहाँ? ललितपुर की जब बात की जाए तो ललितपुर की धरती पर यह देवगढ़ का मंदिर आपको देख मिलता है। खास करके बताया जाता है कि यह गुप्त काल में बनाया गया है, दशावतार मंदिर है। दशावतार आप भी जानते हैं भगवान विष्णु के दस अवतार थे और उसी दस अवतार को लेकर के अगर हम कहें तो भगवान विष्णु को समर्पित करते हुए यह मंदिर आपको देखने को मिल जाता है। परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो इसकी वास्तुकला शैली अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है और इसे हम उत्तर भारत के परिप्रेक्ष्य में सबसे पहले पंचायतन शैली में बनाए गए एक मंदिर के रूप में देख पाते हैं। खासा अगर देखा जाए तो गुप्त काल में यह मंदिर आपका बनवाया गया था। किससे संबंधित है? भगवान विष्णु के दस अवतारों से संबंधित ही आपको देखने को मिल जाता है। जहां पे अगर देखा जाए तो भगवान विष्णु के परिप्रेक्ष्य में आपने एक शब्द सुना होगा नर नारायण। तो बताया जाता है कि जो नर नारायण हैं उन नर नारायण की तपस्या की स्थिति को दर्शाया गया है। ठीक है, नर नारायण की तपस्या की जब बात की जाए तो नर नारायण की तपस्या की स्थिति में खास करके भगवान विष्णु को दर्शाया गया है। और यहाँ पे ही अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप कह सकते हो नाग पर लेटे हुए, नाग पर लेटे हुए खास करके आपके भगवान विष्णु की एक अन्य मूर्ति भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। खासा अगर देखा जाए तो ये उत्तर भारत का पहला मंदिर भी माना जाता है जिसमें पहली बार आपको शिखर देखने को मिलता है। उत्तर भारत का पहला मंदिर माना जाता है खास करके जिसमें क्या होती है, एक शिखर व्यवस्था आपको देख मिलती है। शिखर मतलब आप समझिएगा, शिखर का मतलब होता है कि कोई मंदिर है, जैसे ये सामान्य मंदिर होता था, ठीक है, तो मंदिर के ऊपर क्या होता था, एक बड़ी ऊंची सी शिखर आपको देख मिलती है। सामान्यतः ऐसे शिखर आपको दक्षिण भारत में आपको देख मिलते हैं, हमारे उत्तर भारत में ऐसे शिखर ना होते हैं, बल्कि हमारे यहाँ पर थोड़ी बहुत गुम्बद टाइप की संरचना होती है, बहुत ऊंचाई वाला नहीं होता है। तो पहली बार शिखर नाम की जो संरचना होती है वो हम वैसे दक्षिण भारत में अधिकतर देख पाते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमारे उत्तर भारत में पहली ऐसी मंदिर जिसमें शिखर देख मिलता है। खासा अगर देखा जाए तो इसमें तो आपके भगवान विष्णु का संबंध है ही है, लेकिन इसके अलावा खासा ध्यान रखिएगा भगवान शिव का भी कुछ थोड़ा बहुत आधार देख मिलता है। शिव के साथ पार्वती का भी संबंध है और पार्वती के अलावा अगर देखा जाए तो भगवान ब्रह्मा का भी थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको नाम देख मिलता है और एक संकल्पना यहाँ पे इंद्र के रूप में भी देख मिल जाती है। तो इन सब का भी थोड़ा बहुत संदर्भ हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। बाकी चौसठ योगिनी के बारे में आपने सुना होगा, ये हमारे यूपी से नहीं है, इसका संबंध है ग्वालियर। ग्वालियर मध्य प्रदेश की जब बात की जाए तो ग्वालियर मध्य प्रदेश में चौसठ योगिनी मंदिर आपको देख मिलता है। खास करके आपने मुरैना नाम नाम सुना होगा, तो मुरैना के परिप्रेक्ष्य में इसका नाम देख मिल जाता है। और पातालपुरी मंदिर की जब बात की जाए तो ये कहां से संबंधित है, तो ये आपके प्रयागराज में देख मिलता है।
प्रयागराज वाले जानते होंगे, प्रयागराज में पातालपुरी मंदिर आपको देखने मिलता है, जो खास करके एक हिंदू धर्म से संबंधित मंदिर है। और अगर इसकी बात की जाए तो ये आपने किला देखा है, प्रयागराज का किला, तो मान्यता के अनुसार उसी प्रयागराज किले के अंतर्गत ही इसका नाम देखने मिलता है। खास करके विशालाक्षी मंदिर की जब बात की जाए तो ये कहाँ से संबंधित है, तो विशालाक्षी मंदिर की जब बात की जाए तो ये पार्वती के संबंध में आपको एक मंदिर देखने मिलता है। पार्वती अर्थात जिसको हम गौरी देवी के रूप में भी जानते हैं, गौरा जी या पार्वती जी की जब बात की जाए तो इनका संदर्भ आपको यह मंदिर आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो विशालाक्षी मंदिर की जब बात की जाए तो यह गौरा देवी से संबंधित एक विशेषता है, मंदिर आपको देखने मिलता है। और इसकी जब बात की जाए तो इसका संबंध किससे होता है, तो यह नाम प्रमुख रूप से हमारे बनारस से संबंधित है। कहाँ पे, बनारस की जब बात की जाए तो बनारस से इसका संबंध आपको देखने को मिल जाता है। तो खास करके विशालाक्षी मंदिर पार्वती या गौरी जी को समर्पित करते हुए एक मंदिर होता है, जो खास करके उत्तर प्रदेश के बनारस में, बनारस में भी जो मीर घाट का लोकेशन है वहां पर इसका नाम प्रमुख रूप से देखने मिलता है। खास करके अगर देखा जाए तो इसकी संकल्पना ये है कि जब हम देवी के परिप्रेक्ष्य में इक्यावन शक्तिपीठों की बात करते हैं तो उसी इक्यावन शक्तिपीठों में एक नाम इसका प्रमुख रूप से होता है। तो विशालाक्षी मंदिर पार्वती गौरा जी के समर्पण में बनारस में इक्यावन शक्तिपीठों को आधारित करते हुए इसका नाम प्रमुख रूप से होता है। ठीक है, अगर इसकी बात की जाए तो एक नाम होता है कि सारनाथ। सारनाथ में एक आपने अशोक स्तंभ देखा है, ये काफी फेमस होता है। अगर इसकी बात की जाए तो ये बनारस से दस किलोमीटर अवस्थित है, लेकिन किन दो नदियों के संगम पर यह आपको नाम देखने को मिलता है, किन दो नदियों के संगम पर यह आपको प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। विशेषतः अगर देखा जाए तो इसका नाम किससे है, गंगा और सोन को, यमुना और काली को, या फिर आपके बेतवा और चंबल को, गंगा और वरुणा को, किन दो नदियों से इसका संबंध प्रमुख रूप से हो जाता है। तो अशोक स्तंभ के बारे में आपने सुना होगा, साथ अगर देखा जाए तो ये राजा अशोक के द्वारा बनवाया गया है। गंगा और वरुणा, गंगा और वरुणा, इन दो नदियों के संदर्भ में ये सारनाथ लोकेशन आपको देखने को मिलता है। ये मुख्य रूप से कहाँ पे स्थित है तो आप भी जानते हैं बनारस के परिप्रेक्ष्य में इसका नाम बेसिकली देखने को मिल जाता है। अगर इसकी बात की जाए तो आपने सुना भी होगा बनारस का इसी से नाम भी निकला है। बनारस की जब बात की जाए तो बनारस में दो नदियां मिलती हैं, कौन कौन सी, एक नदी होती है जिसका नाम है वरुणा और एक का नाम है असी। तो बनारस और असी ये दोनों नदियों के मिलने के कारण हमारे बनारस का नाम बनारस पड़ता है। वैसे इसे पूर्व काल में क्या बोलते थे, काशी के रूप में जाना जाता था, हालांकि आज भी इसे काशी ही कहा जाता है, लेकिन इसकी जब बात की जाए तो इसका संदर्भ ध्यान रखिएगा। मान्यता के अनुसार अगर देखा जाए तो ये सारनाथ कौन सा लोकेशन है, तो सारनाथ जहां पे गौतम बुद्धा की जब बात की जाए तो गौतम बुद्धा ने क्या किया था, अपना पहली बार उपदेश दिया था। तो गौतम बुद्धा ने पहली बार ज्ञान प्राप्ति के बाद यहाँ पर उपदेश दिया था और उपदेश देने के परिप्रेक्ष्य आपने सुना होगा यहाँ पे लोकेशन है जिसको हम कहते हैं मूल गंध कुटी बिहार। तो मूल गंध कुटी बिहार की जब बात की जाए तो ये संकल्पना खासा ध्यान रखिएगा। वैसे मूल गंध कुटी बिहार के अलावा अगर यहीं पर देखा जाए तो आपने यहीं पे नाम सुना होगा धमेखा स्तूप के बारे में। धमेखा स्तूप, धमेखा स्तूप भी स्थित है। और साथ ही साथ चौखंडी स्तूप की जब बात की जाए तो चौखंडी स्तूप भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाता है। तो चौखंडी स्तूप और धमेखा स्तूप यह प्रमुख रूप से आपको देखने को मिल जाता है। अशोक स्तंभ आप भी जानते हैं, जिसको हम एक तरीके से सिंह स्तंभ भी कहते हैं। और सिंह स्तंभ की जब बात की जाए तो इसकी जो ऊंचाई है वो खासा ध्यान रखिएगा, चौंतीस मीटर इसकी ऊंचाई है। कितनी? चौंतीस मीटर की जब बात की जाए तो चौंतीस मीटर इसकी ऊंचाई होती है। और एक संदर्भ इसमें ध्यान रखिएगा, इस सिंह की जब बात की जाए तो इसमें चार शेर आपको दिख मिलते हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं कि इसी सिंह स्तंभ से ही हमारे नेशनल एम्बलम को लिया गया है, खासा जिसको हम एक तरीके से राष्ट्रीय सिंबल के रूप में जानते हैं। और राष्ट्रीय चिन्ह की जब बात की जाए तो राष्ट्रीय चिन्ह की जो संकल्पना है उनमें सीधे सामने के जो होते हैं तीन शेर आपको दिखाई देते हैं। तो सामने के इसमें तीन शेर दिखाई देते हैं, जबकि इस संघ स्तंभ की जब बात की जाए तो इसमें चार नाम आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। क्लियर। यहां पर देखा जाए तो एक नदी ध्यान रखिएगा, गंगा और सोन। गंगा और सोन के किनारे कौन सा स्थित है? तो पटना, बिहार की राजधानी जो पटना है, अगर उसकी बात की जाए तो वह इसके किनारे आपको दिख मिलता है। ठीक है, आपके पटना की जब बात की जाए तो यह गंगा और सोन के किनारे आपको दिख मिल जाता है। ठीक है, बाकी प्रयागराज की जब बात की जाए तो प्रयागराज किस किस किनारे स्थित है? तो प्रयागराज आपके गंगा और यमुना के किनारे स्थित है। ठीक है, गंगा यमुना, इवन आप कह सकते हो कि सरस्वती, गंगा यमुना सरस्वती की जब बात की जाए तो तीन नदियों के किनारे आपका प्रयागराज देखने को मिल जाता है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम होता है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, ये कृष्ण प्रश्न पर असफल हुआ था। सामान्यतः आप भी जानते हैं कि जब हमारे यहाँ पर कांग्रेस हुआ करता था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, हालांकि हुआ क्या अभी भी है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जब बात की जाए तो इसके साथ ही आपने सुना था कि अंग्रेजों की सत्ता हमारे यहाँ पर विद्यमान थी। तो अंग्रेजों की सत्ता विद्यमान हुआ करती थी तो उस परिप्रेक्ष्य में आपने तीन नाम सुने होंगे, खास करके कांग्रेस के परिप्रेक्ष्य में पहला गोलमेज सम्मेलन, दूसरा गोलमेज सम्मेलन और तीसरा गोलमेज सम्मेलन। और इस बिंदु की जब बात की जाए तो इस बिंदु का संबंध हमें बेसिकली देखने को मिलता है। इस सम्मेलन की जब बात की जाए तो इसका संदर्भ किससे होता है? इस सम्मेलन की जब बात की जाए तो इस सम्मेलन का संबंध किससे होता है? तो खासा आप भी जानते हैं ये सम्मेलन जो असफल हुआ था, अगर इसकी बात की जाए तो इसका संबंध था कि यहाँ पर सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात की गई थी। मतलब सम्मेलन में पूरी सारी चीजें बात की गई थी, लेकिन एक बात रखा गया कि जो अलग-अलग हमारे यहाँ पर प्रतिनिधि हैं, जैसे मुस्लिम के लिए अलग, जो कह सकते हो कि आपके अनुसूचित जाति हैं उनके लिए अलग, इवन हिंदू के लिए अलग। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या था, आपके कह सकते हो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन क्या हो गया था, असफल हो गया था। क्योंकि आप कह सकते हो सीधे तर्कों पे अगर देखा जाए तो इस सम्मेलन में अछूतों की बात की गई थी कि जो हमारे यहाँ पर अछूत होते हैं उनके लिए क्या होगा, पृथक निर्वाचन मंडल की बात की गई थी। और पृथक निर्वाचन मंडल के ही नाते खास करके यहाँ पर आपने सुना भी होगा कि गांधी जी और गांधी के अलावा जब हम बात करते हैं अंबेडकर, तो गांधी और अंबेडकर के बीच में क्या हो गया था, कह सकते हो एक तरीके से अनबन हो गई थी। सामने आपने देखा होगा कि गांधी जी की जब बात की जाए तो ये बड़ा महत्वपूर्ण सम्मेलन होता है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि गांधी जी का कई बार नाम जुड़ता है किस परिप्रेक्ष्य में, जब हम बात करते हैं एकमात्र सम्मेलन को लेकर के। तो जैसे आपने गांधी जी के लंगोटी को देखा, उसी तरीके से गांधी जी के बारे में ध्यान रखिएगा कि गांधी जी एकमात्र जो सम्मेलन हुआ था, खास करके द्वितीय सम्मेलन, उसमें आपके पार्टिसिपेट किए थे। अगर इनकी बात की जाए तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, गांधी जी और अंबेडकर की बात करें तो इसी परिप्रेक्ष्य आपने नाम भी सुना होगा किसके बारे में, क्योंकि गांधी जी की जब बात की जाए और अंबेडकर की बात की जाए तो इन्हीं के बीच में इसी संबंध को समाप्त करने के लिए पूना पैक्ट भी हुआ था। पूना पैक्ट की जब बात की जाए तो ये इसी से संबंधित आपको देखने मिलता है। वैसे द्वितीय सम्मेलन की जब बात की जाए तो ये कब आयोजित हुआ था, तो ये भी ध्यान रखिएगा, यह 1931 में आपका आयोजित हुआ था। कब? 1931 की जब बात की जाए तो 1931 में दूसरा सम्मेलन आपका आयोजित किया गया था। क्लियर। हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारे यूपी बात भारत की जब बात की जाए तो भारत में खासा इनका नाम देखने को मिल जाता है। तीन सम्मेलन कुल हुए थे। कितने? कुल तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। और तीन गोलमेज सम्मेलन की जब बात की जाए तो 1930 में, 1931 में, 1932 में, ये तीन प्रकार के सम्मेलन आपके ब्रिटिश सरकार और भारत के जो बड़े-बड़े टॉप लेवल के राजनीतिक व्यक्ति थे उनके बीच में यह आपका सम्मेलन हुआ था। खासा अगर देखा जाए तो एक बड़ा महत्वपूर्ण नाम आता है B R Ambedkar. B R Ambedkar के बारे में आपने कई बार सुना होगा। बी आर अंबेडकर की जब बात की जाए तो ये एक ऐसे व्यक्ति थे जो सामान्य रूप से तीनों गोलमेज सम्मेलन में क्या हुए थे, पार्टिसिपेट हुए थे। तीनों गोलमेज सम्मेलन की जब बात की जाए तो यह आपको प्रमुख रूप से बी आर अंबेडकर के परिप्रेक्ष्य में नाम देख मिलता है। बी आर अंबेडकर की जब बात की जाए तो इनका नाम काफी चर्चा में रहता है, क्योंकि इनकी जब बात की जाती है तो इनका एक ही मंतव्य हमें समझ में आता है कि शिक्षा उस शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा वह उतना धाड़ेगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो बी आर अंबेडकर यहाँ पे पार्टिसिपेट किए थे। अच्छा, गांधी जी क्यों गए थे? तो गांधी जी के बारे में आपने सुना होगा, इससे पहले हमारे यहाँ पर एक गांधी इरविन समझौता हुआ था और उसी कारण से यहाँ पर गांधी जी इस दूसरे सम्मेलन में गए थे। किस कारण से? गांधी इरविन समझौते के कारण। गांधी इरविन के बीच में एक समझौता हुआ था और उसी परिप्रेक्ष्य में यहाँ पर गांधी जी क्या हुए थे, इस परिप्रेक्ष्य में द्वितीय सम्मेलन में भाग लिए थे। और नाम की जब बात की जाए तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर एक व्यक्ति और होते हैं काफी महत्वपूर्ण, खास करके जब हम मदन मोहन मालवीय की बात करते हैं तो मदन मोहन मालवीय भी इसमें बराबर रूप से पार्टिसिपेट किए थे। तो इन सारे संदर्भों को ध्यान रखिएगा। एक बिंदु आता है कि हरिपुरा अधिवेशन जो कि 1938 में आपका आयोजित किया गया, अगर इसकी बात की जाए तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष यहां पर कौन थे 1938 में?
1938 की जब बात की जाए तो यहाँ पर हरिपुरा अधिवेशन में कौन व्यक्ति ऐसा था जो यहाँ पर इसका अध्यक्ष था? हरिपुरा अधिवेशन ये अपने आप में काफी महत्वपूर्ण अधिवेशन होता है और जब हम कांग्रेस की बात करते हैं तो कांग्रेस के परिप्रेक्ष्य में यह नाम काफी महत्वपूर्ण। क्या नाम होता है? सुभाष चंद्र बोस, जिन्होंने नारा ही दिया कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। सुभाष चंद्र बोस। खासा आप भी जानते हैं कि जिनका एक ही संकल्प था कि दिल्ली चलो, अगर इनकी बात की जाए तो इनका संदर्भ ध्यान रखिएगा सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस की जब बात की जाए तो उन्होंने हरिपुरा अधिवेशन 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद को पूरी तरीके से धारित किया था। खासा अगर देखा जाए तो सुभाष चंद्र बोस के बारे में आपने सुना होगा, इनको हम लोग नेताजी के रूप में भी जानते हैं। किस रूप में? नेताजी की जब बात की जाए तो नेताजी के रूप में भी इन्हें नाम जाना जाता है। खासा अगर देखा जाए तो इनके परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो इनका जन्म कहाँ माना जाता है? तो जन्म की जब बात की जाए तो जन्म आपने कई बार सुना होगा। जब हम बात करते हैं कटक, कटक उड़ीसा की जब बात की जाए तो कटक उड़ीसा में इनका जन्म माना जाता है। और इन्हीं की जब बात की जाए तो इन्हीं के परिप्रेक्ष्य आपने सुना होगा, खास करके सिंगापुर के संदर्भ में। सिंगापुर की जब बात की जाए तो सिंगापुर की धरती से इन्होंने क्या किया था? फ्री इंडिया, क्या कहते हैं? फ्री इंडिया की जब बात की जाए तो फ्री इंडिया नाम की संकल्पना की शुरुआत भी करी थी। और बिल्कुल आप सत्य कह रहे हैं कि हिटलर जैसे व्यक्ति की जब बात की जाए तो हिटलर जैसा व्यक्ति भी इनका काफी फॉलोअर माना जाता है। ठीक है, तो इनके नाम की जब बात की जाए तो इनका संदर्भ ध्यान रखिएगा। बाकी अभी केंद्र सरकार के द्वारा आपने सुना होगा 23 जनवरी का दिवस। 23 जनवरी की जब बात की जाए तो इसे हम लोग पराक्रम दिवस के रूप में आयोजित कर रहे हैं। और पराक्रम दिवस का जो संदर्भ है वो संबंध में अगर देखा जाए तो ये आपके सुभाष चंद्र बोस से ही संबंधित हो जाता है। खासा आपने सुना होगा जब हम इंडिया गेट की बात करते हैं तो उसी इंडिया गेट के परिप्रेक्ष्य में क्या किया गया है, इंडिया गेट पे इनकी एक प्रतिमा को भी यहाँ पर स्थापित किया गया है। तो इंडिया गेट में 23 जनवरी का नाम ध्यान रखिएगा, जिसको हम लोग पराक्रम दिवस के रूप में भी आयोजित करेंगे। किस परिप्रेक्ष्य में? सुभाष चंद्र बोस का नाम ध्यान रखिएगा। वैसे अगर देखा जाए तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो यह हुआ था आपके 1885 में। कहां पे हुआ था? कोलकाता की जब बात की जाए तो कोलकाता में स्थापित हुआ था। ए ओ ह्यूम की जब बात की जाए तो ए ओ ह्यूम के द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो कहा जा रहा है कि रॉलेट एक्ट, रॉलेट एक्ट की जब बात की जाए तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के परिप्रेक्ष्य में इसका विरोध किया गया, लेकिन विरोध का जो एक मुख्य मंतव्य था वह क्या था? रोलेट एक्ट की जब बात की जाए तो रोलेट एक्ट का विरोध हम लोगों ने किया था। हम लोगों ने मतलब हमारे पूर्वजों ने, खास करके भारतीयों ने, भारतीयों ने यहाँ पे रोलेट एक्ट का विरोध किया। लेकिन इसके जब विरोध की बात की जाती है तो विरोध करने का कारण क्या था? विरोध करने की जब बात की जाए तो विरोध करने का कारण मुख्य रूप से इसका जो संदर्भ था वो क्या था? तो खासा अगर देखा जाए तो आप भी जानते हैं रोलेट एक्ट का संदर्भ था कि हमारे यहाँ पर व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सीमित करना। जैसे आज हम लोग हैं, हम लोग किसी को भी कुछ बोल सकते हैं, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति, किसी को भी कुछ बोल सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर अनुच्छेद 19 हमें पूरी तरीके से बोलने की स्वतंत्रता देता है। लेकिन उस समय भी ऐसी संकल्पना थी कि अगर आप किसी सरकारी तंत्र के खिलाफ में कुछ अपने वक्तव्य रखते हैं, कुछ अपनी बातों को रखते हैं, तो उस दशा में आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और एक तरीके से सीधे शब्दों में कह सकते हो कि ये अंग्रेजों की एक ज्यादती थी। और ज्यादती का मतलब यूं था कि बिना किसी मुकदमे की, बिना किसी प्रक्रिया की आपको जेल हो जाता और सजा भी हो जाती है। तो परिपेक्ष की जब बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा, रॉलेट एक्ट जो खास करके 1919 में आया था। कब आया था? 1919 की जब बात की जाए तो 1919 फरवरी में क्या किया गया था, इसको लॉन्च किया गया था, अंग्रेजों के माध्यम से ये लाया गया था। और इसी परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो इसको खासा एक नाम दिया गया था, अराजक एवं आपराधिक। क्या कहते हैं? अराजक एवं, हमारे यहाँ पर हमारे लोगों के द्वारा अराजक एवं क्रांतिकारी अपराध अधिनियम इसे नाम दिया गया था। क्रांतिकारी अपराध अधिनियम इसे हम लोगों के द्वारा नाम भी दिया गया था, क्योंकि इसका संदर्भ था सीधे शब्दों में हमारे भारतीयों को एक तरीके से दबाना, जिसके परिप्रेक्ष्य में यही था कि बिना किसी मुकदमे के, बिना किसी पैरवी के, बिना किसी कार्यविधि के क्या करना, आपको जेल में डाल देना। तो जेल में डालने की प्रक्रिया इसके परिप्रेक्ष्य में आपको देखने को मिल जाती है। खासा अगर देखा जाए तो रॉलेट एक्ट क्यों बोला गया? रॉलेट एक्ट की जब बात की जाए तो आपने सुना होगा एक ब्रिटिश के न्यायाधीश थे, ब्रिटिश न्यायाधीश जिनका नाम था सिडनी रॉलेट। क्या कहते हैं? इनका नाम था सिडनी रॉलेट। और सिडनी रॉलेट की जब बात की जाए तो इनके द्वारा क्या किया गया, इन्हीं के द्वारा इस मंतव्य को पारित किया गया, इन्हीं की अध्यक्षता में इसको आगे बढ़ाया गया था। तो चूंकि ये इसके अध्यक्ष थे तो इसी कारण से इसको रॉलेट एक्ट भी नाम दिया गया था। परिपेक्ष की जब बात की जाए तो इसका संदर्भ यही था कि किसी भी भारतीय को देशद्रोही जो षड्यंत्र होता है उसमें उसको जांच करने के लिए, उसको कह सकते हो कि यहाँ पर पकड़ने के लिए कोई ऐसा संदर्भ नहीं होगा कि उसने गलत किया है या फिर सही किया है। एक बार उठा लिया जाएगा तो एक बार उठा लिया जाएगा। और बिल्कुल अगर इसकी बात की जाए तो इसके परिप्रेक्ष्य में आपने सुना होगा, खास करके जब हम बात करते हैं सैफुद्दीन किचलू के बारे में, किसके रूप में? सैफुद्दीन किचलू। सैफुद्दीन किचलू की जब बात की जाए तो उनका भी नाम काफी चर्चा का रहता है। और यहीं पर अगर देखा जाए तो सत्यपाल के बारे में, सत्यपाल मलिक, सत्यपाल की जब बात की जाए तो सत्यपाल का नाम ध्यान रखिएगा। खास अगर देखा जाए तो सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, इनकी जब बात की जाए तो उन्होंने क्या किया था, इसका पूरी तरीके से विरोध किया था। और इसी परिप्रेक्ष्य में आपने सुना होगा इनके ही परिप्रेक्ष्य में जलियांवाला बाग का नाम, क्योंकि जलियांवाला बाग की जब बात की जाए तो जलियांवाला बाग में जो लोग इकट्ठा हुए थे, इसके बाद आपने सुना होगा कि किस तरीके से 1919 में जलियांवाला बाग नरसंहार आपको देखने को मिल जाता है। तो खासा आप कह सकते हो कि सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल को जब उठाया गया था इसी कानून के अंतर्गत, तो उस दशा में जलियांवाला बाग में कई सारे लोग इकट्ठा हुए थे और इकट्ठा होने की दशा में आप कह सकते हो कि उसी विरोध के चलते ही जलियांवाला बाग हत्याकांड आपको देखने मिलता है। तो इस संदर्भ को आप यहाँ पे देख सकते हैं। व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सीधे तर्कों पे कम करना, मतलब हम सीधे तर्कों पे भारतीयों के परिप्रेक्ष्य में इसे देख पाते हैं। कहा जाता है कि निम्नलिखित में से किस एक सत्याग्रह आंदोलन के कारण गांधी जी की जब बात की जाए तो गांधी जी ने इसमें प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया। गांधी जी की जब बात की जाए तो गांधी जी ने कहां पर प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था। मतलब सामान्यतः अगर देखा जाए जब आपके 1915 में गांधी जी आ जाते हैं कहां से, दक्षिण अफ्रीका से, तो उसके बाद इन्होंने लगभग सारी एक्टिविटी में भाग लेना चालू कर दिया। लेकिन एक ऐसा संदर्भ, एक ऐसा सत्याग्रह जहां पे गांधी जी ने सीधे तौर पे भाग नहीं लिया, और यह संबंधित होता है राजकोट सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, वाइकोम सत्याग्रह या फिर असहयोग आंदोलन। तो यहां पर गांधी जी की जब बात की जाए तो गांधी जी किसमें पार्टिसिपेट नहीं किए थे। सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, यहां पर इनका जो संदर्भ है आपके बायकोम, बायकोम सत्याग्रह की जब बात की जाए तो इसमें गांधी जी का संदर्भ प्रत्यक्ष रूप से आपको नहीं देखने को मिलता है। बायकोम की जब बात की जाए तो ये कब आपका आयोजित किया गया था, तो ये खासा ध्यान रखिएगा, ये आयोजित हुआ था 30 मार्च 1924 से, 1924 से या आपके 1925 तक आपका आयोजित हुआ था। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो 30 मार्च 1924 से 1925 तक क्या हुआ था, इसको आयोजित किया गया था। और इसकी जब बात की जाए तो ये कहां पे आयोजित हुआ था, तो ये आपके त्रावणकोर, आपने नाम सुना होगा। त्रावणकोर की जब बात की जाए तो त्रावणकोर में इसका आयोजन किया गया था। और त्रावणकोर की जब बात की जाए तो वहां पे एक मंदिर होता है जिसको हम नाम देते हैं बैकोम मंदिर। तो बैकोम मंदिर की जब बात की जाए तो बैकोम मंदिर के अंतर्गत सीन क्या था, बैकोम मंदिर की जब बात की जाए तो बैकोम मंदिर में कह सकते हो कि कुछ एक ऐसे वर्ग थे जिनको खास करके यहां पर क्या किया जाता था, अंदर जाने नहीं दिया जाता था। तो उसी परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो कि त्रावणकोर में बैकोम मंदिर को लेकर के जो प्रतिबंध था उस प्रतिबंध को हटाने के लिए क्या किया गया था, इसको यहां पर आयोजित किया गया था, जिसको नाम दिया जाता है बाइकोम सत्याग्रह। बेसिक अगर देखा जाए तो आप कह सकते हो कि जो हमारे यहाँ पर एक जाति संरचना है, खास करके आप कह सकते हो कास्ट सिस्टम है, उस कास्ट सिस्टम के अंतर्गत यहाँ पे अलग-अलग व्यक्तियों को कह सकते हो रोका गया था। परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो स्वामी विवेकानंद जैसे व्यक्ति ने भी इसको पागल शरण के रूप में भी नाम दिया है। क्या स्वामी विवेकानंद की जब बात की जाए, विवेकानंद तो ऐसे बहुत पहुंचे आदमी थे, ये कभी गलत बात कहते ही नहीं थे, तो स्वामी विवेकानंद ने इस कारण से इसको क्या बोला था, पागल शरण की भी संज्ञा दे दी कि कास्ट सिस्टम इसका बहुत बेकार सिस्टम है और यहाँ पे पागल शरण इसको नाम भी दिया गया था। आपने नाम भी सुना होगा, इसके परिप्रेक्ष्य में एक संगठन भी गठित हुआ था, खास करके जब हम बात करते हैं नायर सर्विस सोसाइटी, तो नायर सर्विस सोसाइटी की जब बात की जाए तो नायर सर्विस सोसाइटी का नाम ध्यान रखिएगा, जो इसी परिप्रेक्ष्य में आपका डेवलप किया गया और इसका परिप्रेक्ष्य था कि इसका हमें पूरी तरीके से विरोध करना, जिसमें आपने नाम सुना होगा जैसे टी के माधवन, टी के माधवन की जब बात की जाए तो ये इससे संबंधित थे, के पी केशव मेनन की जब बात की जाए तो ये इससे संबंधित थे, मंथु पद्मनाभम की जब बात की जाए तो ये इससे आपसे संबंधित थे। सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि यहाँ पे जो एक बैकोम मंदिर की जब बात की जाए तो यहाँ पे निचली जातियों का मंदिर में प्रवेश नहीं था। ठीक है, निचली जातियों का मंदिर प्रवेश नहीं था, केवल यहाँ पर उच्च संबंध के जो व्यक्ति होते थे अगर उनकी बात की जाए तो वो लोग यहाँ पे जाते रहते थे। तो अछूतों के परिप्रेक्ष्य में कह सकते हो कि ये बैकोम का जो मंदिर होता था उसको संबंधित करते हुए यह नाम आपको देखने को मिल जाता था। ठीक है, यहाँ पे अछूतों की जब बात की जाए तो ये केवल बैकोम की जो सड़क वगैरह होती थी वहां तक ही जा पाते थे, उससे आगे नहीं जा पाते थे, दूर से ही दर्शन कर लिया, यह इनका पर्याय होता था। ठीक है, क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि कावेरी नदी किन किन राज्यों से होकर के गुजरती है। कावेरी नदी की जब बात की जाए तो कावेरी नदी का जो संदर्भ होता है यह प्रमुख रूप से आपको देखने को मिलता है। आज कावेरी नदी की जब बात की जाए तो कावेरी नदी का संबंध हमें प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। कावेरी नदी, कावेरी की जब बात की जाए तो कावेरी का विस्तार हमें प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। कावेरी नदी की जब बात की जाए तो कावेरी नदी का संदर्भ हमें प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। इसका विस्तार किस स्वरूप में होता है? सामान्यतः अगर देखा जाए तो कावेरी नदी के बारे में आपने सुना होगा, ये दक्षिण भारत की एक बड़ी प्रमुख नदी होती है। अगर इसके विस्तार की बात की जाए तो ये कर्नाटक और तमिलनाडु से इसका विस्तार होता है। सामान्यतः अगर देखा जाए तो भारत के परिप्रेक्ष्य में आपने अगर भारत के मैप को समझा है तो भारत के मैप के परिप्रेक्ष्य में यही आपका भारत लगभग दक्षिण भारत, और दक्षिण भारत की जब बात की जाए तो ये आपका लोकेशन जिसको हम कर्नाटका के रूप में जानते हैं, और कर्नाटका के बाद अगर देखा जाए तो ये लोकेशन क्या होता है, ये आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद अगर हम नाम की ही बात करें तो नाम के रूप में ये आपका लोकेशन जिसको हम तमिलनाडु के रूप में जानते हैं। ठीक है, तमिलनाडु की जब बात की जाए तो तमिलनाडु के रूप में जाना जाता है। बाकी ये लोकेशन जो है वो आपका केरल होता है। ठीक है, तो यहाँ पर इस लोकेशन की जब बात की जाए तो इस लोकेशन में कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में क्या होता है, इसका पूरा पूरा विस्तार आपको देख मिलता है। कहाँ से? कर्नाटक से ये नदी निकलती है और इस तरीके से इसका विस्तार आपको देखने मिल जाता है। ठीक है, हालांकि इतना तो नहीं निकलती है। अगर इस नदी की बात की जाए तो इस नदी के परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो कि इसका जो विस्तार आपको देख मिलता है। अगर इस विस्तार की बात की जाए तो इस विस्तार का जो संदर्भ होता है वह क्या होता है, तमिलनाडु। अगर इस विस्तार की बात की जाए तो इसका विस्तार किस तरीके से, यहाँ कर्नाटक से इसका उद्गम होता है और इस तरीके से ये आपका क्या होती है, आप कह सकते हो कि यहाँ बंगाल की खाड़ी में आ जाती है। क्या होती है? अगर इसकी बात की जाए तो ये इधर आके बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। और इसके संदर्भ में एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली एक विशेषता नदी भी हो जाती है। ठीक है, तो अगर इसकी बात की जाए तो इसका नाम ध्यान रखिएगा। ये निकलती कहाँ से है, तो कर्नाटक की जब बात की जाए तो कर्नाटक के परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, अगर इसकी बात की जाए तो इसका संदर्भ जो होता है कावेरी नदी को लेकर के। अगर इसकी बात की जाए तो ये कर्नाटक के परिप्रेक्ष्य में जब आप ब्रह्मगिरी पहाड़ी के बारे में जानते हैं तो यहाँ पर ब्रह्मगिरी पहाड़ी का नाम आपने सुना होगा। किसके बारे में?
ब्रह्मगिरी पहाड़ी। तो ब्रह्मगिरी पहाड़ी की जब बात की जाए तो वहीं से यह नदी क्या करती है, निकलती है। और इसी परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो ये ब्रह्मगिरी पहाड़ी कहाँ पे स्थित है, तो ये भी ध्यान रखिएगा पश्चिमी घाट में। क्योंकि आप भी जानते हैं हमारा जो खास करके दक्षिण के इतने राज्य हैं ये पश्चिमी घाट के परिप्रेक्ष्य में देखने मिलते हैं। तो पश्चिमी घाट के परिप्रेक्ष्य में ब्रह्मगिरी पहाड़ी से ये नदी निकलती है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो इसकी जो लंबाई है वो करीब करीब 765 किलोमीटर है। कितना? 765 किलोमीटर की इसकी पूरी पूरी क्या होती है। और इस तरीके से कह सकते हो नदी निकल करके बंगाल की खाड़ी में आपकी चली जाती है। ठीक है, अगर इसकी बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर एक नाम आपने सुना होगा बारह ज्योतिर्लिंगों में, उसको नाम दिया जाता है त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर की जब बात की जाए तो त्र्यंबकेश्वर नाम का जो एक भगवान शिव का मंदिर है वह प्रमुख रूप से इसी परिप्रेक्ष्य में आपको देखने मिलता है। तो त्र्यंबकेश्वर शिव मंदिर की जब बात की जाए तो यह इसी नदी के परिप्रेक्ष्य में आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। त्र्यंबकेश्वर शिव मंदिर ये आपके कहाँ पे स्थित है, तो ये आपके इसे खास करके ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, भारत के निम्नलिखित में से किस एक न्यायाधीश को भारतीय न्यायिक प्रणाली में जनहित याचिका पेश करने के लिए एक अग्रणी नाम दिया जाता है। अग्रणी मतलब आप कह सकते हो कि जो प्रमुख व्यक्ति जाने जाते हैं, अगर उनकी बात की जाए तो उनका नाम किससे संबंधित होता है, कौन से एक ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनको हम खास करके किसके रूप में जानते हैं, आपके भारतीय न्यायिक प्रणाली में खास करके पीआईएल जनहित याचिका के लिए जानते हैं। जनहित याचिका की जब बात की जाए तो उसका संदर्भ किससे होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा, या आपके पीएन भगवती के रूप में जाने जाते हैं। किसके रूप में? पीएन भगवती की जब बात की जाए तो इनको जनहित याचिका के परिप्रेक्ष्य नाम दिया जाता है और इसी कारण से इनको जनहित याचिका का जनक भी माना जाता है। ठीक है, पीआईएल शुरू करने के लिए इनको पीएन भगवती को इसका जनक भी माना जाता है। जनक की जब बात की जाए तो जनक मतलब जिस व्यक्ति ने इस पहलू को कभी भी चालू किया। खास करके देखा जाए तो इसका संदर्भ होता है कि लोकहित के कोई मुद्दे होते हैं उस पर क्या किया जाता है, यहाँ पर आपके ऐसे सुविधाओं को लॉन्च किया जाता है। वैसे अगर देखा जाए तो पहला आपका जो मामला आया था इस परिप्रेक्ष्य में, पहला मामला बिहार से संबंधित आपका आया था। ठीक है, पहला मामला बिहार सरकार की जब बात की जाए तो बिहार के अंतर्गत एक नाम आपने सुना होगा हुसैन आरा खातून। हुसैन आरा खातून की जब बात की जाए तो हुसैन आरा खातून और बिहार सरकार के बीच में पहला मामला जनहित याचिका के अंतर्गत आया था, खास करके उन्नीस सौ उन्यासी के अंतर्गत। वैसे अगर देखा जाए तो यहाँ पे कई सारे संदर्भों को आपको नाम देखने मिलता है और नाम के ही परिप्रेक्ष्य में देखा जाए हुसैन आरा खातून के अंतर्गत अगर देखा जाए तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ये था कि एक महिला थी जिसको जेल में बंद कर दिया गया था बिना किसी पर्याय के, बिना किसी मुकदमों को जेल में बंद कर दिया गया था। तो इसी के बाद क्या हुआ था, लगभग लगभग चालीस हजार से ज्यादा ऐसे कैदियों को छोड़ा गया जो जेल में ऑलरेडी बंद थे और जेल में बंद थे जिनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं, कोई पैरवी नहीं, आप कह सकते हो कि केवल केवल वह जबरदस्ती बंद थे। तो ऐसे विचाराधीन कैदियों को यहाँ पर बंद करने का पहला यहाँ पे ज्वलंत उदाहरण आपको देखने मिलता है कि किस तरीके से ये लोक हित आपके कार्य करते हैं। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। पीएन भगवती के द्वारा आपके पीआईएल को क्या किया गया था, शुरू किया गया था। ठीक है, पीआईएल की जब बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पर पीएन भगवती के द्वारा पहली बार शुरू किया गया था। नाम होता है निम्नलिखित में से किस एक कांग्रेस सत्र में प्रांतीय विधानसभाओं में चुनाव सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के बीच में कांग्रेस लीग समझौते पर समझौता किया था। अगर यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पर किस एक संदर्भ में, किस एक संदर्भ में हमारे यहाँ पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में एक समझौता हमें देखने को मिलता है, खास करके जब हम बात करते हैं प्रांतीय विधानसभाओं में। कांग्रेस सत्र का जो प्रांतीय विधानसभा होता है उस चुनाव में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के लिए पहली बार यहाँ पे क्या हुआ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के बीच में एक समझौता हमें देखने को मिलता है। ठीक है, और आप लोग अगर इस सेशन में जुड़े हैं तो इस सेशन को लाइक और साझा जरूर करिएगा, अपने दोस्तों मित्रों के पास जरूर पहुंचाइएगा, क्योंकि आप भी जानते हैं जब आंखों में अरमान लिया, जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, अब हार क्या अब जीत क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। जब उस पहलू को प्राप्त करने के लिए आपने सर्वस्व अपना त्याग रखा है, आपने इस बिंदु को रेखांकित कर रखा है कि जब तक हम उसे प्राप्त नहीं करेंगे छोड़ेंगे नहीं, तो ध्यान रखिएगा उस माझी मैन की संकल्पना आपके लिए सदैव जीवंत होती है कि बाबू जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हम किस्मतों के गुलाम नहीं, हम पूर्णतः हौसलों के नवाब हैं। बिंदु की जब बात की जाए तो यहां पर किसकी बात चली है, कांग्रेस सत्र में प्रांतीय विधानसभा। यहाँ पे संप्रदान की जब बात की जाए तो इसके अंदर जो आपका अधिवेशन होता है उसका नाम होता है लखनऊ अधिवेशन। सामान्यतः अगर देखा जाए तो लखनऊ अधिवेशन का नाम ध्यान रखिएगा, जहां पे क्या हुआ, प्रांतों के अंतर्गत, प्रांतों की जब बात की जाए तो प्रांतों के अंतर्गत खास करके यहां पर यह सदन आपके 1916 में यह बैठक आपके लखनऊ में आयोजित हुई थी। और लखनऊ की जब बात की जाए तो लखनऊ के परिप्रेक्ष्य में नाम ध्यान रखिएगा, लखनऊ को उस समय यूपी के परिप्रेक्ष्य में यूनाइटेड, यूनाइटेड प्रोविंस के रूप में जाना जाता था। उत्तर प्रदेश जो उस टाइम पे होता था वह यूनाइटेड प्रोविंस के रूप में जाना जाता था। बेसिक अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में आप भी जानते हैं कि जैसे कह सकते हो कि मोहम्मद अली जिन्ना, इवन गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट, ये सही लोग इसमें शामिल थे। खास अगर देखा जाए तो लखनऊ परिप्रेक्ष्य में लखनऊ अधिवेशन की जब बात की जाए तो ये समझौता काफी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यहाँ पे बात की गई कि हम क्या करेंगे, जो प्रांतीय विधानमंडल होता है वहां पे क्या किया जाएगा, मुस्लिमों के लिए, मुस्लिमों के लिए क्या किया जाएगा, एक पृथक निर्वाचन मंडल आपको देख मिलेगा। तो मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल ये किसमें, खास करके प्रांतों में, प्रांतों के विधानसभा में। तो प्रांतों की विधानसभा की जब बात की जाए तो वहां पे खास करके क्या होगा, मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन की बात की जाएगी। इवन आप कह सकते हो कि जो केंद्र का विधानमंडल होगा, केंद्र की जब बात की जाएगी तो केंद्र में क्या होगा, मुस्लिमों को रिजर्वेशन दिया जाएगा। केंद्र में क्या होगा, मुस्लिमों को सीटों पर आरक्षण भी दिया जाएगा। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो सभी भारतीयों के लिए आप कह सकते हो कि धार्मिक स्वतंत्रता तो अपना पूरा पूरा एक आधार देख मिलेगा। तो राज्य की जब बात की जाए तो यहाँ पर केंद्र में विधायिका, प्रांत में सरकार और इस तरीके से एक संघ व्यवस्था हमें जन्म देखने मिलती है। खासा अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में प्रांतों में विधानसभा के लिए मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन और केंद्र में मुस्लिमों के लिए सीटों का रिजर्वेशन यह आपको प्रमुख रूप से देखने को मिल जाएगा। तो लखनऊ अधिवेशन सन 1916 का नाम ध्यान रखिएगा। हालांकि इसी में बात की जाए तो आपने सुना होगा नरम दल और जो गर्म दल थे वह दोनों भी क्या हुए थे, दोनों साथ आए थे। तो नरम दल और दोनों क्या हुए थे, आपके एक साथ आए थे, खास करके आपके इसी लखनऊ अधिवेशन के अंतर्गत। क्लियर। लखनऊ अधिवेशन की जब बात की जाए तो यहां पर ये दोनों भी आपके एक साथ आए थे। क्लियर। नाम दिया जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मुद्दा ऐसा है जो बौद्ध धर्म की मान्यताओं के अंतर्गत देख मिलती है। मतलब बौद्ध धर्म की अगर हम बात करें तो बौद्ध धर्म में क्या-क्या बिंदु हमें आज देखने को मिलते हैं। नाम की जब बात की जाए तो ये होता है कि संसार दुखों से भरा हुआ है, या लोग इच्छा के कारण कष्ट भोगते हैं, या फिर यदि इच्छाओं पर विजय प्राप्त कर ली जाए तो निर्वाण हमें प्राप्त हो जाएगा, या फिर ईश्वर और आत्मा के अस्तित्व में विकास। अगर इसकी बात की जाए तो इसमें हमने क्या नाम दिया, खास करके अगर हम बात करें बौद्ध धर्म की मान्यताओं को लेकर के, बौद्ध धर्म की मान्यताओं की जब बात की जाए तो इसका संदर्भ क्या हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर अगर सीधे शब्दों में देखा जाए तो बौद्ध धर्म की जो मान्यताएं होती हैं वो ये होती है, सामान्य रूप से आपने सुना होगा कि संसार दुखों से भरा है, ये बात तो बिल्कुल सत्य है और ये आ, कह सकते हो कि बौद्ध धर्म का पहला आर्य सत्य भी है। अगर हम बात करें बौद्ध धर्म के बारे में तो बौद्ध धर्म का पहला आर्य सत्य भी माना जाता है। गौतम बुद्धा ने इसी की बात की है कि पहला जो संदर्भ है वो संसार दुखों से भरा हुआ है और यही आप कह सकते हो जिसमें शारीरिक पीड़ा, मानसिक पीड़ा और ऐसी चीजें आपको देख मिलती हैं। दूसरा, लोग इच्छा के कारण कष्ट भोगते हैं, ये बात भी सत्य है, क्योंकि अगर देखा जाए तो इसमें दूसरा जो आर्य सत्य बताया गया है तो ये ये बताया गया कि सारे दुखों का कारण जो है वह लोगों की एक तरीके से विलासिता है। तो लोगों की विलासिता की जब बात की जाए, लोगों की जो चॉइसें होती हैं, अगर उनकी बात की जाए तो उनका संदर्भ यहाँ पे कष्ट के परिप्रेक्ष्य आपको देख मिलता है, क्योंकि हम जितनी चीजों की इच्छा करते हैं वो हमारे पास होती नहीं, तो हम उसको प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, परेशान होते रहते हैं। फिर यहीं पर अगर देखा जाए तो कहा गया कि यदि इच्छाओं पर विजय प्राप्त कर लिया जाए तो हम निर्माण को प्राप्त कर लेंगे। यह पुनः आप कह सकते हो कि बौद्ध धर्म का तीसरा आर्य सत्य आपको देखने मिलता है। तो तीसरा आर्य सत्य की जब बात की जाए तो यह यही माना जाता है कि यदि इच्छाओं पे विजय प्राप्त कर लिया जाए तो हमें निर्वाण की प्राप्ति हो जाएगी। अर्थात यहाँ पे फिर इसके बाद क्या किया गया, अष्टांगिक मार्ग के बारे में चर्चा किया गया। क्या बताया गया, हमारे यहाँ पर बताया गया कि अष्टांगिक मार्ग अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद क्या हो जाता है, वह आपका पर्याय यहाँ से सिद्ध हो जाता है। हालांकि अगर देखा जाए तो ये सामान्य जन के लिए तीन आपके आर्य सत्य थे। वैसे बौद्ध धर्म में आपने सुने होंगे बौद्ध धर्म में चार आर्य सत्य आपको देखने को मिल जाते हैं। चार आर्य सत्य आपको देखने मिलते हैं, जिसमें तीन सामान्य जन के लिए था और चार जो मुख्य रूप से थे वो थे खास करके आपके जब बौद्ध भिक्षु वगैरह की बात की जाती है। यहाँ पे जो एक आधार था वो था कि ईश्वर और आत्मा में इनका विश्वास। ध्यान रखिएगा, बौद्ध धर्म ईश्वर और आत्मा में विश्वास नहीं करती है। हाँ, एक चीज जरूर होता है, अगर देखा जाए तो कुछ बौद्ध ऐसे होते हैं जो ईश्वर पर विश्वास करते हैं, जबकि सभी लोग नहीं करते हैं, कुछ कुछ का मतलब होता है। आप कह सकते हो फिफ्टी फिफ्टी का परसेंटेज है, मतलब कुछ लोग यहाँ पे क्या करते हैं, ईश्वर में विश्वास करते हैं, जबकि कुछ लोग ऐसे मानते हैं कि ईश्वर नाम की कोई संकल्पना नहीं है, वह ईश्वर और आत्मा के अस्तित्व को लेकर के इनका कोई सुनिश्चित दृष्टिकोण नहीं है कि मतलब ईश्वर है या फिर आत्मा है, पुनर्जन्म का या संदर्भ का ऐसा कोई आधार है। तो ये ईश्वर और आत्मा को नहीं मानते हैं, कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं, ठीक है। बाकी तीन आपके आर्य सत्य होते हैं। नाम होता है कि हमारे यहाँ पर एक तुर्की शासन, आज तुर्की शासन की जब बात की जाए तो तुर्की शासन के दृष्टिकोण से इल्तुतमिश सबसे अधिक महत्वपूर्ण योगदान देखने मिलता है। अगर हम बात करते हैं तो हम किसके रूप में जानते हैं, तुर्की शासन को आधारित करते हुए इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को किस एक संदर्भ में जाना जाता है? उसने इक्ता प्रणाली का आयोजन किया, उसने राजवंश की स्थापना करी, उसने भारत में सिक्के जारी किया, उसने दिल्ली सल्तनत को अपनी राजधानी बनाई। तो इस पहलू की जब बात की जाए तो आपने सही सुना होगा, तुर्की शासन की जब बात की जाए तो तुर्की शासन में खास करके इल्तुतमिश का नाम। इल्तुतमिश की जब बात की जाए तो उसने मुख्य कार्य जो किया, उसने इक्ता प्रणाली की शुरुआत की। क्या किया? इक्ता प्रणाली की शुरुआत करी। खास अगर देखा जाए तो तेरहवीं शताब्दी के अंतर्गत जब हमारे यहाँ पर सल्तनत काल हुआ करता था, तो इसी सल्तनत काल में इल्तुतमिश का नाम काफी महत्वपूर्ण आता है। और खास करके अगर देखा जाए तो इल्तुतमिश के परिप्रेक्ष्य में आपने एक नाम सुना होगा, खास करके जब हम इक्ता प्रणाली की बात करें, इक्ता प्रणाली, तो ये क्या व्यवस्था थी? इक्ता प्रणाली की जब बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पर भू राजस्व व्यवस्था से संबंधित थे। किससे? भू राजस्व, अर्थात जमीन की जब बात की जाए तो जमीन पे खास करके राजस्व प्रणाली के लिए यह आपका एक नाम देखने को मिल जाता है। परिपेक्ष की जब बात की जाए तो इसके अंतर्गत आपने सुना होगा कि सरकार ने क्या किया, जो साम्राज्य के अंतर्गत अलग-अलग प्रकार की भूमि थी, तो साम्राज्य की जितनी भी भूमि थी उन भूमि को क्या किया, इसने कई बड़े और छोटे हिस्से में डिवाइड किया। पहली बात तो ये किया कि बड़े और छोटे हिस्से में ये जो साम्राज्य के अंतर्गत भूमियां हुआ करती थी उसमें डिवाइड किया, बड़े भाग छोटे भाग, इस तरीके से डिवाइड किया गया और इन्हीं को इक्ता कहा जाता था। बाद में अगर देखा जाए तो इस इक्ते के लिए कुछ विशेष अधिकारियों को नियुक्त किया गया। जैसे सुल्तान की जब बात की जाए तो सुल्तान के जो सैनिक हुआ करते थे या जो सैनिक के अधिकारी हुआ करते थे या आमिर हुआ करते थे, इन्हीं को क्या किया गया, यह इक्ता आपका सौंपा गया। तो आप कह सकते हो कि जो सैनिक थे, सैनिक के अलावा अधिकारीगण थे, अधिकारी के अलावा आप कह सकते हो कि जो सिपाही वगैरह थे, तो उन सबको क्या किया गया, इस इक्ते को सौंपा गया। और इस तरीके से इक्ता यहाँ पे सौंपा गया। तो इक्ता सौंपने के बाद आप कह सकते हो सीधे तौर पे यहाँ पे एक पहलू आता है कि ये जो सैनिक अधिकारी या जमींदार होंगे वो क्या करेंगे, वह सीधे शब्दों में वह सीधे शब्दों में यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर राजस्व की वसूली करेंगे और वसूली करने के बाद इसको साम्राज्य को सौंपेंगे। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो इसी इक्ता के अंतर्गत ही आप कह सकते हो कि इन लोगों के पास एक बड़ी अस्थायी सेना की भी आवश्यकता आपको देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो इक्ता का संदर्भ ध्यान रखिएगा जो हमारे यहाँ पर राजस्व प्रणाली के रूप में आपको देखने को मिल जाती है, इल्तुतमिश के द्वारा चालू किया गया। गांधी जी की जब बात की जाए तो गांधी जी ने किसकी मृत्यु पर शोक व्यक्त करते हुए कहा, मेरा सबसे मजबूत गढ़ चला गया। अगर हम बात करें तो हमारे यहाँ पर खास नाम आता है कि गांधी जी के द्वारा एक बिंदु बोला गया और वह बोला गया कि मेरा सबसे मजबूत गढ़ चला गया। यह नाम किससे संबंधित है? यह नाम संबंधित होता है गोपाल कृष्ण गोखले से, मोतीलाल नेहरू से, फिरोज शाह मेहता से या फिर बाल गंगाधर तिलक से। अगर देखा जाए तो इसका संदर्भ हमें देखने को मिल जाता है। तो नाम की जब बात की जाए तो आपने सुना होगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक की जब बात की जाए तो उनके डेथ होने पर इन्होंने कहा था कि लोकमान्य तिलक की जब बात की जाए तो ये अपने आप में एक राष्ट्रीय आपदा है। अगर इनकी बात की जाए तो ये राष्ट्र के लिए एक बड़े मजबूत रक्षक थे और एक विशेष निडर सेनानी भी थे। अगर इनकी बात की जाए तो ये पूरी तरीके से स्वराज के समर्थक थे और स्वराज के समर्थक होने के ही साथ ही साथ अगर देखा जाए तो ये सच्चे देशभक्त भी थे। अगर इनकी बात की जाए तो ये अपने मृत्यु के साथ ही एक शून्य छोड़ दिए हैं जिसको अब भरना पूरी तरीके से मुश्किल है। क्योंकि आप भी जानते हैं तिलक की जब बात की जाए तो तिलक गांधी जी के गुरु भी थे। एक चीज ध्यान रखिएगा, गांधी जी की जब बात की जाए तो गांधी जी के यह गुरु भी थे, खास करके बाल गंगाधर तिलक। तो बाल गंगाधर तिलक की जब बात की जाए तो इनके डेथ के उपरांत इनको क्या हो गया, बड़ा शोक वगैरह हुआ था। बेसिक अगर देखा जाए तो गांधी जी का मानना भी था कि तिलक अगर जो यहाँ पे कह सकते हो तिलक ना रहेंगे तो थोड़ा सा जो हमारा आंदोलन वगैरह है वो भी कहीं ना कहीं कमजोर पड़ जाएगा। खास अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में इनका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक की जब बात की जाए तो आपने कई बार इनके नाम को सुना होगा। तो गांधी जी के गुरु थे और इनके बनने के बाद यह नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। हाँ, गोखले भी थे, ठीक है, गोखले भी थे, गोखले भी थे, लेकिन तिलक भी थे। ठीक है, ऐसा नहीं है जैसे आप मान लेते हैं कि हमसे जीके पढ़ते हैं तो इसका मतलब हम ही को थोड़ी ना मानेंगे। कोई अंग्रेजी पढ़ाता तो अंग्रेजी को भी मानेंगे, कोई आपको मैथ पढ़ाता तो उसको भी समझेंगे, कोई आपको रीजनिंग पढ़ाता तो उसको भी समझेंगे। तो ऐसा नहीं है कि केवल एक ही व्यक्ति होगा, इस पर्याय में कई सारे लोग होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपके जब हम बात करते हैं गोखले थे, गोखले भी थे, लेकिन इसके अलावा तिलक को भी ये अपना बड़ा अग्रज मानते ही थे। ठीक है, बेसिक अगर देखा जाए तो यहाँ पर नाम ध्यान रखिएगा, कुछ मैच करना है। मैच क्या करना है, कहा जा रहा है सूची एक और सूची दो को। जैसे दिया है दादा भाई नौरोजी, इन्होंने होम रूल को चालू किया, Annie Besant servant of India society को चालू किया, गोपाल कृष्ण गोखले इन्होंने राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रूप में चर्चा रखी, या फिर अरबिंदो ये उग्रवादी से आध्यात्म की बात करते हैं। कौन सा नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है?
कौन कौन से नाम यहाँ पे आपको प्रमुख रूप से देखने को मिल जाते हैं। तो देखिए दादा भाई नौरोजी की बात करें, हमें इनके बारे में पता है। अगर इनकी बात की जाए तो दादा भाई नौरोजी एक ऐसे व्यक्ति थे जो तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। और एनी बेसेंट के बारे में तो आपने सुना होगा, इन्होंने क्या किया था, होम रूल को चालू किया था। होम रूल की जब बात की जाए तो ये चालू किया। गोपाल कृष्ण गोखले की जब बात की जाए तो ये सर्वेश ऑफ इंडिया, और अरबिंदो की जब बात की जाए तो ये उग्रवादी से आध्यात्मवादी बने थे। तो इनकी जब बात की जाए तो ये सारे नाम ध्यान रखिएगा। आपका बी का तीन, बी का तीन, ए का तीन कहाँ पे, ए का तीन है, बी का एक, बी का एक है, सी का दो, सी का दो और डी का चार। तो यही आपका तीन वाला सही जवाब होगा। तीन नंबर की जब बात की जाए तो तीन इसका सही जवाब होगा। वैसे दादा भाई नौरोजी को खासा ध्यान रखिएगा, इनको भारत का ग्रेट गोल्ड मैन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का इनको ग्रेट ओल्ड मैन भी नाम दिया जाता है। ग्रेट ओल्ड मैन की जब बात की जाए तो ये दादा भाई नौरोजी को माना जाता है। खासा अगर देखा जाए तो ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले ये पहले व्यक्ति भी माने जाते हैं। किसमें? ब्रिटिश संसद की जब बात की जाए तो ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले यह पहले व्यक्ति भी माने जाते हैं, पहले भारतीय भी माने जाते हैं। अगर इनकी बात की जाए तो इन्होंने धन के निष्कासन के सिद्धांत को विकसित किया। क्या? धन के निष्कासन के सिद्धांत को क्या किया था, यहाँ पर विकसित किया था, और इसी कारण से इनका नाम काफी चर्चा में भी रहा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जब बात की जाए तो इसके ये तीन बार अध्यक्ष बने थे, ठीक है, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। एनी बेसेंट तो आप भी जानते हैं, ये एक आयरिश महिला थी, खास करके थियोसोफिकल जो सोसाइटी थी उसके ये कह सकते हो कि स्थापना करने के लिए होम रूल का नाम इनका देखने मिलता है। गोपाल कृष्ण गोखले की जब बात की जाए तो इनका तो अभी हमने चर्चा किया, खास करके ये गांधी जी के कह सकते हो कि गुरु भी थे, और अगर देखा जाए तो ये एक उदारवादी नेता के रूप में जाने जाते हैं। सर्वेंट ऑफ इंडिया की जब बात की जाए तो इसके ये संस्थापक भी थे, ठीक है। अरबिंदो का नाम उग्रवादी से आतंक के रूप में इनका नाम देखने मिलता है। अनुशीलन समिति, एक नाम आपने सुना होगा, अनुशीलन समिति। अनुशीलन समिति की जब बात की जाए तो इसके भी ये क्या थे, आप कह सकते हो कि स्थापना करने वाले व्यक्तियों में से एक थे, ठीक है। नाम आता है हमारे यहाँ पर कि अहमद शाह अब्दाली, अगर इसकी बात की जाए तो इसके द्वारा भारत में आक्रमण किया गया और इसी परिप्रेक्ष्य में पानीपत के तीसरे युद्ध का तात्कालिक कारण इस परिप्रेक्ष्य में आपको देखने मिलता है। क्या नाम होता है? अहमद शाह अब्दाली की जब बात की जाए तो अहमद शाह अब्दाली के परिप्रेक्ष्य में भारत पर आक्रमण करने और पानीपत के तीसरे युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो यहाँ पे जो कारण था वह था कि आ, मराठों के द्वारा अपने वायसराय तैमूर शाह को लाहौर से निष्कासित कर दिया गया और उसी का वह बदला लेना चाह रहा था। तो अहमद शाह अब्दाली की जब बात की जाए तो इसने भारत पर आक्रमण किया और यहाँ से क्या हो जाता है, पानीपत के तीसरे युद्ध का पूरी तरीके से कारण हमें देखने को मिल जाता है। तो अहमद शाह अब्दाली की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं अहमद शाह अब्दाली वर्सेस मराठा।
इनके बीच क्या होता है, इनके बीच में खास करके तीसरा पानीपत का युद्ध आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तीसरा पानीपत के युद्ध की जब बात की जाए तो ये प्रमुख रूप से आपको देखने को मिल जाता है, खास करके जब हम इसकी बात करते हैं। और उसका मुख्य कारण था कि इनके वायसराय तैमूर शाह को लाहौर से क्या कर दिया गया था, निष्कासित कर दिया गया था। पानीपत का युद्ध कब आयोजित किया गया था, तो ये 1761 में आयोजित हुआ था। 1761 की जब बात की जाए तो यहाँ पर यह आपका आयोजित किया गया था। क्लियर। नाम की जब बात की जाए तो नाम के रूप में इसका नाम प्रमुख रूप से ध्यान रखिएगा। किसकी बात की जा रही है, अहमद शाह अब्दाली। अहमद शाह अब्दाली की जब बात की जाए तो इनका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, किसके परिप्रेक्ष्य में नाम आता है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है, कौन सा बिंदु आपका सही सुमेलित है। अगर इसकी बात की जाए तो ये होता है मृग छटकम, ये शूद्रक के द्वारा, बुद्ध चरित ये बसु बंधु के द्वारा, मुद्रा राक्षस विशाख दत्तनम, हर्षचरित बाण भट्ट के द्वारा। तो ये पुस्तक किसके परिप्रेक्ष्य में आपको देख मिलती है। तो खासा आपने इसके बारे में सुना होगा। यहाँ पे जो बिंदु आपका एक सत्य जवाब होगा वह क्या हो जाएगा, वह जवाब होगा आपका, कह सकते हो कि मृग कच्चिटम की जब बात की जाए तो ये शूद्रक के द्वारा लिखी गई है, और नाम की जब बात की जाए तो मुद्रा राक्षस जो है वो विशाख दत्तनम के द्वारा लिखी गई है। हर्षचरित आपके बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई है। तो इस तरीके से 1 3 4, ये बुद्ध चरित की जब बात की जाए तो ये गलत है, क्योंकि बुद्ध चरित की जब बात की जाए तो ये जो रचना लिखी गई है वह अश्वघोष के द्वारा लिखी गई है। अश्वघोष की जब बात की जाए तो अश्वघोष ने बुद्ध चरित को लिखा है। यहाँ पे वसुबंधु का संबंध नहीं है। वसुबंधु की जब बात की जाए तो ये बौद्ध धर्म के बारे में एक धर्मशास्त्री जरूर जाने जाते हैं, लेकिन इनके द्वारा यह कोई रचना नहीं होती है। ठीक है, तो शूद्रक के बारे में ध्यान रखिएगा, शूद्रक ने संस्कृत नाटक मृद खटकम के रूप में लिखा है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो इनके परिप्रेक्ष्य में जब नाम दिया जाता है मुद्रा राक्षस विशाख दत्तनम के द्वारा, तो आप भी जानते हैं चंद्रगुप्त के शासनकाल में यह पुस्तक लिखी जाती है। और साथ ही साथ हर्षचरित बाणभट्ट की जब बात की जाए तो उनका नाम ध्यान रखिएगा, ये हर्षचरित और कादम्बरी के लिए जाने जाते हैं। ठीक है, तो बुद्ध चरित आपके अश्वघोष से संबंधित होगा। क्लियर। तो आज के विषय बिंदु को हम यहीं समाप्त करते हैं, यहीं पर विराम देते हैं इस क्लास को। बाकी आपसे पुनः मुलाकात होगी, खास करके अगले सेशन, कल के सेशन में। कोई संकल्पना, कोई संदेह, कोई विषय वस्तु होता है तो उसे जरूर बताने की कोशिश करिएगा। ठीक है।